So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं BHEL के बारे में। सो गाइस, BHEL में अगर देखा जाए तो कल एक बड़ी तेज़ी आ सकती है और वही अगर देखें तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल थे स्टॉक के जो हमने पहले भी कई बार डिस्कस किए हुए हैं और आज फिर से हम कुछ लेवल्स हैं, कल के लेवल्स हैं और एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे कुछ लेवल्स हैं, उन्हें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस, यहाँ पर अगर आपने BHEL को ख़रीदा है तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं BHEL के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर हम आ गए हैं BHEL के ऊपर, जिसका पूरा नाम है bharat heavy electricals limited. Bharat heavy electricals limited की बात की जाए तो छियालीस रुपये के आसपास स्टॉक यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आ रहा है और वहीं अगर देखा जाए तो तीस पैसे तक की आज इसमें गिरावट भी नज़र आई। 0.65% के हिसाब से ए शेयर गिरा है गाइस। तो गाइस, यहाँ पर स्टॉक तो गिर रहा है, यहाँ पर गिरावट तगड़ी इस शेयर में आ रही है, तो क्या स्टॉक में और गिरावट आ सकती है? तो इसका आंसर है नहीं। यहाँ पर कुछ लेवल्स हैं, उन्हें अगर आप समझ लोगे तो BHEL में अच्छा पैसा बन सकता है। तो गाइस, यहाँ पर मार्केट कैप भी इस शेयर का तगड़ा है, 16.07 थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है। और वही अगर देखो तो यहाँ पर 52 वीक्स का हाई अस्सी रुपये का है और इकतालीस रुपये चालीस पैसे का लो है। तो गाइस, बिल्कुल यहाँ पर आपका प्रॉफिट डबल हो सकता है। तो चलते हैं लेवल्स को समझ लेते हैं। So guys, first of all हम बात करेंगे BHEL के कल के लेवल्स के बारे में। तो BHEL के कल के लेवल्स को अगर आप देखोगे तो शानदार लेवल्स कल बनने वाले हैं। यहाँ पर देखा जाए तो स्टॉक में इस लेवल से एक गिरावट देखने को मिली थी। स्टॉक गिरते हुए इस लेवल पे इस शेयर ने सपोर्ट भी लिया, फिर स्टॉक ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लेके नीचे की ओर आया, फिर स्टॉक ने यहाँ पर एक सपोर्ट लिया। तो गाइस, यहाँ पर अगर देखा जाए तो अपसाइड डाउन मोमेंटम्स है, तो गिरावट के पीछे का कारण हम मान सकते हैं कि एक गैप अप हुआ था और वो गैप अप है ए वाला। तो इस गैप को फील पहले इस शेयर ने किया, फिर ही स्टॉक ने वो ऊपर की ओर बढ़ना स्टार्ट हुआ है। यहाँ पर आप बिल्कुल इन चीज़ों को समझ सकते हो। सो गाइस, यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम तो इस शेयर में हमें होते हुए नजर आए हैं। तो कल अगर इस लेवल पे ब्रेकआउट मिल जाता है तो दो से तीन रुपये तक की एक अच्छी बढ़त इस शेयर में हमें देखने को मिल सकती है।
तो गाइस यही नहीं, एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे भी अच्छे प्रॉफिट आप कमा सकते हो। अगर आपने इसको चीज़ चीज़ को समझ लिया, यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लेके एक अच्छा हाई लगाया था, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर सपोर्ट लेके फिर सपोर्ट लिया, ब्रेकआउट अगर मिलता है तो अस्सी रुपये तक एक रैली हमें देखने को मिल सकती है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी अच्छे हैं, 71% लोग बाई के लिए कह रहे हैं, 14% लोग सेल के लिए कह रहे हैं और 15% लोग होल्ड के लिए। वही अगर बात करें वॉल्यूम तगड़ा है, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े जो नेगेटिव थे कुछ दिन पहले वो पॉजिटिव होते हुए नजर आ रहे हैं। तो गाइज ओवरऑल अगर देखें तो BHEL आपको मालामाल कर सकता है। यहाँ पर जो जिस तरीके से हाई स्टॉक छियालीस रुपये चालीस रुपये तक के आसपास ट्रेड कर रहा है, ये स्टॉक अस्सी रुपये तक जाएगा ही जाएगा, इसके लेवल्स यहाँ पर कह रहा है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें हो गई है BHEL को लेकर। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.